राशियों के अकॉर्डिंग बारह राशि हैं, तो पहली राशि मेष राशि है जैसे, तो इनके अकॉर्डिंग भी क्या अलग अलग मुखी रुद्राक्ष हैं जो उनको धारण करने चाहिए, ये आप बताइए हमें आज।
जी। देखिए, रुद्राक्ष ग्रहों से संबंधित भी हैं।
हम्म।
एक से नौ मुखी रुद्राक्ष जो हैं वो ग्रहों से ही संबंधित हैं, लेकिन इसकी जो रिसर्च हुई वो लगभग दो ढाई सौ साल पहले हुई, जो हमारे एस्ट्रोलॉजर्स ने की रुद्राक्ष को ग्रहों के साथ जोड़कर।
अच्छा। अच्छा।
और बारह राशियां हैं, नौ ग्रह हैं। अब जैसे हम मेष राशि की बात कर लेते हैं, मेष राशि वालों के लिए तीन मुखी और एक मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है, जो बहुत अच्छा रिजल्ट देता है।
अच्छा। हम्म।
उसके बाद वृषभ राशि है, उसके लिए छह मुखी रुद्राक्ष और सात मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है। उसके बाद मिथुन राशि है, मिथुन राशि वालों के लिए चार मुखी रुद्राक्ष और पांच मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है।
अच्छा।
उसके बाद कर्क राशि है, कर्क राशि वालों के लिए दो मुखी रुद्राक्ष, चंद्र का रुद्राक्ष बहुत अच्छा है और तीन मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है।
हम्म। ये आपने कर्क राशि वालों के लिए बताया, तो क्या जो मुझे लग रहा है कि हमारे व्यूवर्स का आगे जो प्रश्न होगा वो ये होगा, क्या इन दोनों को इकट्ठा भी धारण कर सकते हैं, या फिर जैसे किसी को अगर आप दो और तीन बता रहे हो कि उनके लिए दो भी अच्छा और तीन भी अच्छा है, तो क्या अलग अलग है, मतलब दो की माला है तो दो की धारण करो?
जी जी। देखिए, रुद्राक्ष के अलग अलग कॉम्बिनेशंस हैं कि किस राशि के लिए कौन सा उसका ग्रह है, ठीक है, और उसका एंटी प्लेनेट कौन सा है या उसको शुभ फलदायी प्लेनेट कौन सा है, तो ये सब चीज़ें बहुत सारी देखने वाली होती हैं।
अच्छा।
अब यहाँ हम एक जनरल राशियों पे बात कर रहे हैं, तो राशियों के हिसाब से जैसे अब कर्क राशि है तो उसका स्वामी चंद्रमा है, ठीक है, तो उसके लिए दो मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है, ठीक है। अब ऐसे सिंह राशि आ गई तो सिंह राशि का जो स्वामी है वो सूर्य है, ठीक है, तो उसके लिए एक मुखी रुद्राक्ष और तीन मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है। अब उसके बाद जैसे कन्या राशि है, कन्या राशि वालों के लिए चार मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है। तुला राशि वालों के लिए छह मुखी रुद्राक्ष और सात मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है। तो अलग अलग प्लेनेट हैं, ठीक है, बारह राशियां हैं, ग्रह नौ ही हैं, ठीक है, ग्रह नौ ही हैं, आधिपत्य जो बारह राशियों पे है वो नौ ग्रहों का ही है।
हम्म।
तो उसके अकॉर्डिंग ये देखना पड़ता है कि किस राशि के लिए कौन सा रुद्राक्ष अच्छा है, ठीक है।
अच्छा है। हम्म।
जैसे अब वृश्चिक राशि है, उसके लिए तीन मुखी रुद्राक्ष और बारह मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है।
अच्छा।
और धनु राशि है, अब धनु राशि के लिए पांच मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है, पंद्रह मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है जी।
अच्छा, धनु राशि के लिए। जी।
और उसके बाद मकर राशि है, उसके लिए छह मुखी रुद्राक्ष, सात मुखी रुद्राक्ष, चौदह मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है, ठीक है। उसके बाद कुंभ राशि है, कुंभ राशि वालों के लिए तेरह मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है, सात मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है। और मीन राशि है, मीन राशि वालों के लिए सोलह मुखी रुद्राक्ष और 5 मुखी रुद्राक्ष बहुत अच्छा है।
अच्छा, मतलब अगर वो इन रुद्राक्ष को धारण करते हैं तो उनकी जो भी प्रॉब्लम्स है वो दूर हो जाएंगे, यही है।
जी जी, देखिए टाइम टू टाइम ग्रह बदलते हैं, गोचर में क्या ग्रह चल रहा है वो अलग चीज है।
हाँ।
अब उनकी कुंडली में, ठीक है, सबकी कुंडली अलग अलग है, महादशा अंतरदशा क्या चल रही है उसके अकॉर्डिंग भी रुद्राक्ष देखा जाता है कि कौन सा रुद्राक्ष पहनाना चाहिए।
अच्छा।
लेकिन यहाँ हम बात राशियों की कर रहे हैं तो उन राशियों के लिए ये रुद्राक्ष अच्छे हैं।